नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त Rohitash yadav. बात करेंगे आज बीटीसी में क्या चल रहा है उसके बारे में, फैंटम में क्यों प्रॉब्लम आ रही है लोगों को, आखिर फैंटम का प्राइस भी नीचे जा रहा है डे बाय डे। तो देखिए प्रॉब्लम तो होगी। पॉलीगॉन मैटिक क्या होल्ड करना चाहिए या थोड़ा बहुत जो है उसकी होल्डिंग्स को निकाल देना चाहिए। और आपका लेते हैं आपका shiba inu, थोड़ा सा इसमें भी पैनिक आ सकता है हल्का सा, क्योंकि कुछ माल जो है एक्सचेंज पर आया है। और लास्ट में Bitgert के बारे में बात करेंगे, क्योंकि एक को बहुत ज़्यादा प्यार हो गया हमसे, तो उसके बारे में थोड़ा सा बताना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। तो चलो पहले लेते हैं इंपॉर्टेंट चीज़ें वन बाई वन। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक सब्सक्राइब जरूर कीजिए। पहले मैं आपको पॉलीगॉन के बारे में कुछ बात करना चाहूँगा। देखिए पॉलीगॉन में टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, जहां तक प्रोजेक्ट है मजबूत है, कोई दिक्कत नहीं। आपके टॉप फिफ्टी में आता है, वो भी टॉप टॉप में। तो टॉप फिफ्टी के जो कॉइन्स होते हैं उनमें थोड़ा बहुत तो आप बिलीव कर सकते हो। देखिए वैसे तो अल्ट कॉइन है, cryptocurrency है, कभी भी किसके साथ भी कोई भी प्रॉब्लम खड़ी हो सकती है, लेकिन ये है कि हम टॉप फिफ्टी जो होते हैं उनमें थोड़ा सा यकीन, वो कहते हैं मैक्सिमम बना के रखते हैं। तो वो ये देखिए पॉलीगॉन में कोई दिक्कत नहीं है। ये जो पोल जरूर इसका आया, यानी कि इसका एक और दूसरा टोकन, या ये कहो कि पॉलीगॉन ही आपका एक तरह से पोल हो गया, तो यहाँ पर थोड़ा सा आ, क्या कहते हैं, समझने में थोड़ी सी दिक्कत आ सकती है लोगों को कि पता नहीं क्या होगा क्या नहीं होगा। तो यहाँ यही है कि देखिए आपको टेंशन वाली दिक्कत नहीं है, जहां तक अभी तक जो प्रोजेक्ट जिस हिसाब से चल रहा है, जो जो इसमें डेवलपमेंट हो रहे हैं, बेशक आपको ये लग सकता है कि पता नहीं क्या होगा, ये आखिर दूसरा क्यों लेके आए। तो देखिए यहाँ सोचने और ज़्यादा समझने की जरूरत नहीं, ज़्यादा दिमाग पर जोर डालने की जरूरत नहीं है। आप इसको अगर लॉन्ग टाइम के लिए भी रखे हुए हैं तो कोई दिक्कत नहीं, कम से कम एक बुल रन तो और देख लीजिए। मैं तो यही कहूंगा, ये मेरा ओपिनियन है, बाकी आप जैसा ठीक समझें कर सकते हैं, लेकिन मैंने आपको बता दिया कि कम से कम एक बुल रन तो इसको और दिखा दो, उसके बाद सोचना जो भी आपको सोचना हो। shiba inu कहीं ना कहीं थोड़ा सा पैनिक आ सकता है, और उसकी वजह है आपका टू पॉइंट सिक्स ट्रिलियन माल जो आपका यूएस binance पर आया है, यानी कितना shiba inu एक तरह से एक्सचेंज पर आया है। अब देखिए जब वॉलेट से और एक्सचेंज में आता है कोई भी माल तो वहां थोड़ी सी प्रॉब्लम तो आती है। अगर एक्सचेंज पे आया है तो कहीं ना कहीं सेल ही होगा भाई, अगर सेल नहीं होता तो एक्सचेंज पे नहीं आता, या वॉलेट से वॉलेट में आता तो भी ये मान लेते कि चलो ठीक है वॉलेट से वॉलेट में गया, वहां भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, वॉलेट को चेंज किया गया है। लेकिन वॉलेट से जब एक्सचेंज पे आया तो फिर थोड़ा सा सोचना पड़ता है कि आखिर क्या हुआ, वो भी ट्रिलियंस में है। देखिए दो ट्रिलियन माल कम नहीं होता, दो ट्रिलियन बहुत होता है, क्योंकि बर्निंग करने में इनके पसीने छूट जाते हैं। तो यहाँ दो ट्रिलियन आया है तो थोड़ा सा आपको आप देखने को मिल सकता है थोड़ा बहुत पैनिक। तो कोई नहीं भाई, मार्केट ही आजकल ऐसा चला, थोड़ा सा अप एंड डाउन, तो ये चीज़ें भी चलेंगी। देखिए जिनको बाय जिन्होंने बहुत नीचे के रेट पे किया हुआ है तो वो बेच सकते हैं, थोड़ा सा यहाँ आप केयरफुल रहिए। थोड़ा सा अगर बाइंग बनाने की आपकी कोई सिचुएशन बनती है तो थोड़ा सा रुक सकते हो, थोड़ा सा और देख लीजिए। बीटीसी जो अभी प्राइस चला है आपका तीस हजार एक सौ बीस के आसपास, अब यही थोड़ा सा रेंज चल रही है, कभी उनतीस हज़ार आठ सौ, उनतीस हज़ार सात सौ और तीस हज़ार दो सौ, तीस हज़ार सौ, यही एक रेंज पकड़े हुए और बहुत टाइम हो गया इसको। और लोग यहाँ पर आके इतने ज़्यादा बोर हो गए कि आखिर इस बीटीसी का होगा क्या, क्या ये करना क्या चाहता है, नीचे जाना चाहता है या ऊपर जाना चाहता है, यानी कि कोई भी एक तरह से वो कहते हैं ट्रैक नहीं मिल रहा है। अब यहाँ ट्रैक तो देखिए तभी मिलेगा जब ईटीएफ का कुछ होगा। और मैं आपको हमेशा जो भी जब भी बीटीसी के बारे में बोलता हूं तो उसमें आपको ये चीज़ जरूर बोलता हूं कि देखिए सारा का सारा अब जो मसला फंसा हुआ है ना, वो फंसा हुआ है ईटीएफ पर। अब ईटीएफ आपका जिस दिन से भी आपका थोड़ा सा भी और प्लस चीज़ें निकलने लगेंगी, वैसे तो देखिए एक्नॉलेज तो किया ही जा रहा है, यूएस के रजिस्टर पे भी ये चीज़ें पहुंच ही रही हैं, तो यहाँ थोड़ा सा देखा जाए तो टाइम जरूर लगेगा, क्योंकि उन्होंने 21 दिन के लिए तो वैसे ही टाल रखा, अभी 21 दिन तक साइट पे आपको पब्लिक के रिव्यू वगैरह लेने हैं, तो अभी 20-21 दिन यानी कि कुल मिला के आपका आधा जुलाई, ओ सॉरी आधा अगस्त तक आपका जो है ये ड्रामा शायद ऐसे ही आपको देखने को मिल सकता है। लेकिन यह जो आपके लिए प्लस पॉइंट है, बीटीसी आपका नौ लाख दस हजार बीटीसी जो एक्यूमुलेट हुआ है वो तीस हजार दो सौ के रेट पे हुआ है। तो यहां सोचने वाली बात यहां पर आ जाती है ये कि इससे नीचे बीटीसी ज्यादा जा भी नहीं सकता अभी, क्योंकि नौ लाख दस हजार बहुत होता है और इसी रेट पर एक्यूमुलेट हुआ है, यानी कि तीस हजार दो सौ के रेट पे। इसीलिए आपने देखा बीटीसी जाता जरूर है नीचे, लेकिन तीस हजार सौ, तीस हजार दो सौ, तीस हजार तीन सौ यहां तुरंत लौट के आता है। तो यहां पर बहुत बड़ी संख्या है, नौ लाख दस हजार बीटीसी एक्यूमुलेट हो रहा है। तो इसीलिए यहां पर अभी आपको थोड़ा सा तो कहता हूं पॉजिटिव सोच रखनी चाहिए, पॉजिटिव होना चाहिए कि बीटीसी यहां पर ही अभी ठहरेगा, क्योंकि नौ लाख बीटीसी बहुत होता है, कम नहीं होता है जो यहां पर एक्यूमुलेट हो रहा है। तो रेट है आपका तीस हजार दो सौ का। इसलिए देखिए मुझे लगता है कि फिलहाल ये जो पंप डंप थोड़ा बहुत होता है ये आप एक्सचेंज और वेल्स का ही काम है, जो अपना वो कहते हैं प्रॉफिट थोड़ा सा गेन करते हैं या जो लॉन्ग शॉर्ट जो लगे हुए हैं उनको लिक्विडेट करते हैं। बाकी जो एक्चुअल पोजीशन वही है कि नौ लाख दस हजार बीटीसी इस रेंज पर तीस हजार दो सौ की रेंज पर एक्यूमुलेट हो रहा है। देखिए फैंटम के साथ अपनी प्रॉब्लम कुछ नहीं है, मैंने पहले भी अभी रिसेंटली जो वीडियो बनाया था उसमें भी कहा था कि फैंटम के साथ अपनी प्रॉब्लम नहीं है। फैंटम मारा हुआ है मल्टी चेन का, मल्टी चेन में जो हैक हुआ उसके में उसके बदले में देखिए उन्होंने कहा कि जिन जिनका कोई अगर हैक हुआ है, जिनका मान लो मल्टी चेन हैक में उनका फैंटम गया है, उनको फैंटम की टीम ने बाकायदा अनाउंसमेंट करके, और मैंने इससे पिछले वीडियो में भी बोला था कि वो आपको लौटा रहे हैं, बेशक आपका चेक कितना भी था, तो आपका जितना था पूरा का पूरा फैंटम टीम आपको रिटर्न कर रही है। उसके बाद भी कहीं ना कहीं जो थोड़ा सा इसमें नेगेटिविटी बन गई है वो मल्टी चेन के हैक की वजह से बन गई है कि ये काम अभी हो गया, हो सकता है फिर आगे भी हो जाए, क्योंकि मल्टी चेन दो बार कम से कम हैक हो चुका है।
पहले भी हैक हुआ था तब भी इसके साथ बहुत बड़ी प्रॉब्लम रही थी और इस बार फिर से वही प्रॉब्लम हो गई है। तो थोड़ा सा कहीं ना कहीं फैंटम को या तो इस मल्टी चेन से हटना पड़ेगा तो इसमें एक अपने आप ही सब कुछ ठीक हो जाएगा, लेकिन मल्टी चेन के साथ जब तक ये रहेगा तब तक आपको ये अच्छी प्रॉब्लम थोड़ी सी देखने को मिल सकती है। लेकिन अभी फिलहाल तो फैंटम ने इसके साथ मल्टी चेन के साथ जो भी है और उन्होंने सारा अभी स्टॉप कर ही रखा है, सारा उन्होंने पहुंच कर रखा है, तो इसलिए थोड़ा सा आपको इसमें पैनिक देखने को मिल रहा है। तो देखिए फैंटम भी प्रोजेक्ट आप गलत नहीं कह सकते इसको, फैंटम हुआ, पॉलीगॉन हुआ, इनमें कोई दिक्कत नहीं है, केवल क्या है कई बार ये दूसरे के चक्कर में मारे जाते हैं। तो वही है फैंटम के, देखिए मैं तो ये कहूंगा कि फैंटम को अगर आप रखें तो बहुत अच्छा है, वरना आपकी मर्जी है, आपका पैसा आप क्या करना चाहते हैं। लेकिन क्या है कि फैंटम जो है धीरे धीरे रिकवर जरूर करेगा। अभी क्या है कि मल्टी चेन में जो आपका सब कुछ स्टॉप कर रखा है, पॉज कर रखा है, उसकी वजह से आपको इसमें ये पैनिक नजर आ रहा है। तो जिस दिन भी मल्टी चेन का या तो मल्टी चेन से बिल्कुल छुटकारा हो जाए या मल्टी चेन से या जो भी लेन देन का खत्म हो जाए तो फैंटम ऑटोमेटिकली अपने आप भी ऊपर आना शुरू हो जाएगा। तो अभी आपको थोड़ा सा इसमें वेट करना पड़ेगा, अभी आप इसमें प्राइस ऊपर जाने की उम्मीद ना करें। देखिए मैं आप ये नहीं कहूंगा प्रोजेक्ट अच्छा है तो अचानक से ये बूम करेगा, ऐसा भी नहीं है। अभी फिलहाल जो प्रॉब्लम इसके साथ चल रही है तो उस हिसाब से प्राइस इसका अभी ऊपर नहीं जाएगा, मे भी थोड़ा बहुत आपको नीचे ही जाता हुआ दिख सकता है। तो ये मल्टी चेन का जब तक पंगा है तब तक आपको थोड़ा सा वो कहता है या तो दिल को थाम कर रखिए या फिर जैसा आपको ठीक लगता है कर सकते हैं। बाकी और प्रोजेक्ट अपना एलटीसी, ये हाल्विंग, ये हाल्विंग वाले दो प्रोजेक्ट अभी रिसेंटली, आपका गाला है और आपका एलटीसी है। न तो गाला में कुछ हो रहा है और ना ही एलटीसी कुछ ऐसा परफॉर्म कर पा रहा है जिससे ये लगे कि वाकई में इसकी हाल्विंग बहुत नजदीक है और अगस्त अब बहुत ज्यादा दूर नहीं है। और हाल्विंग के नाम पर एलटीसी अभी भी आपका 92 डॉलर पे चल रहा है, यानी जो हाल्विंग से पहले का मूव या मूवमेंट या अप ट्रेंड जो नजर आना चाहिए वो नहीं दिखाई दे रहा। तो कहीं ना कहीं ये जो थोड़ा सा ढुलमुल रवैया हो गया ना, ये मार्केट की देन है। मैंने कहा ना हाल्विंग अपनी जगह पर होती है, प्रोजेक्ट में जब पैसा आएगा तभी उसमें आपको एक बूम नजर आएगा। अब हाल्विंग से ही पैसा नहीं आता, तो यहां कहीं ना कहीं वही है, वेल्स का मूवमेंट हो नहीं रहा, वेल्स इसमें पैसा शायद नहीं लगाना चाह रहा है। क्यों? क्योंकि ये जो बीटीसी है ना, सबका मूवमेंट, सबका जो अभी सोच समझ है वो सब बीटीसी की तरफ जा रही है। वो इसलिए जा रही है कि यहाँ ईटीएफ यानी बहुत बड़ी बड़ी कंपनियां इधर आ रही हैं। तो कहीं ना कहीं शायद लोगों को ये लगता है कि एलटीसी के बजाय बीटीसी में अभी पैसा डालो, अभी बीटीसी एक अच्छी रेंज पे है। मैंने कहा ना कि 30,200 की रेंज पर एक्युमुलेशन बहुत ज्यादा बीटीसी का हो रहा है। तो कहीं ना कहीं शायद यही हो सकता है कि गाला और एलटीसी में जो आपको थोड़ा सा फीका फन जो नजर आ रहा है, यानी जो थोड़ा सा स्थिरता या डाउन ट्रेंड नजर आ रहा है, मे भी यही हो सकता है। बाकी ये कहोगे में और कुछ चल रहा है, ऐसा कुछ और नहीं है। तो आज का वीडियो दो पार्ट में रहेगा, एक पार्ट इसके बाद भी आएगा, वो होगा केवल और केवल Bitgert के ऊपर, क्योंकि मेरे ऊपर ही किसी ने वीडियो बना डाला है तो इसलिए थोड़ा सा जवाब देना भी जरूरी है। तो इसके बाद जो वीडियो आएगा उसको भी जरूर देखिएगा, Bitgert के ऊपर आकर क्या चल रहा है, उसमें क्या कुछ इंप्रूवमेंट हो पाया, नहीं हो पाया, जैसा है वैसा ही है। चलो उस वीडियो को देखेंगे तो आपको क्लियर कट समझ में आ जाएगा। तो फिर मिलते हैं, नमस्कार।